हाय दोस्तों, HMD retro flip phone HMD Barbie at last launch. कुछ दिनों से दोस्तों इससे जुड़े बहुत से टीजर और ट्रेलर दोस्तों आ रहे थे, लेकिन अब ये ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है HMD official website में। तो इससे जुड़े सभी जानकारी जानना चाहते हैं तो रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को अंत तक देखें और इस चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और नीचे अपना ओपिनियन एज अ कमेंट जरूर दीजिएगा। तो स्क्रीन में फिलहाल जो आप रेट्रो फ्लिप फीचर फोन देख रहे हैं दोस्तों, यही है HMD Barbie flip phone. ये आपको Nokia 2660 flip 4G का याद जरूर दिलाएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ कुछ ऐसा किया गया है दोस्तों जो यूनिक है और स्पेशल है। चलिए इस वीडियो में वही जानते हैं। तो लुक और ओवरव्यू से जुड़े ज्यादा बात नहीं करने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि आपको स्क्रीन के ऊपर ये फिलहाल देखने को मिल रहा होगा, लेकिन यहाँ जो आपको हाईलाइटेड स्पेसिफिकेशंस दिया जाएगा दोस्तों वो चलिए पहले चेकआउट कर लेते हैं। तो पहले ये Nokia 2660 flip 4G जैसा ही दोस्तों आपको डुअल स्क्रीन के साथ मिलेगा। 2.8 इंचेस मेन स्क्रीन होने वाले हैं और जो सेकेंडरी स्क्रीन होगा 1.77 इंचेस का होगा। यहाँ आपको यूनिसॉक T107 processor का सपोर्ट दिया गया है। रैम और इंटरनल स्टोरेज दोस्तों फीचर फोन वाला ही है, स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। यहाँ आपको इंटरनल स्टोरेज एक्सपेंशन ऑप्शन दिया जाएगा थर्टी टू जीबी तक। अब यहाँ आपको काय ओएस या सीरीज 30 प्लस का ऑपरेटिंग सिस्टम दिया जा रहा है दोस्तों, ये मैं आपको बाद में बताने वाला हूं। फिलहाल अगर सिम सपोर्ट की बात करें तो यहाँ आपको डुअल सिम सपोर्ट दिया गया है। यहाँ आपको three point five M audio jack या हेडसेट जैक आपको मिलेगा। एम पी थ्री और एफ एम रेडियो जैसे फीचर से ये फीचर फोन लैस है। यहाँ ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट और USB C type charging port का सपोर्ट यहाँ आपको दिया गया है। नेटवर्क कवरेज डिटेल्स दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर फिलहाल देख सकते हैं। अगर डायमेंशन डिटेल्स को लेकर आप इंटरेस्टेड हैं दोस्तों स्क्रीन के ऊपर हाजिर है। अब बैटरी डिटेल्स की बात करें तो यहाँ आपको ओनली 1450 mAh का सपोर्ट दिया गया है। अब ये रेट्रो फ्लिप फोन जो कि HMD Barbie नाम से फिलहाल पहचाना जा रहा है दोस्तों, यहाँ आपको कुछ स्पेशल फीचर दिया गया है। जैसे कि पहले ही आपको यहाँ तीन वाइब्रेंट कलर ऑप्शन मिलेगा जो कि दोस्तों ग्रीन, पिंक और येलो होने वाले हैं दोस्तों। यह आप फ्रंट में ग्लॉसी फिनिश देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ जो आपको कीपैड पैनल दिया गया है दोस्तों ये इंटरेस्टिंग और इंप्रेसिव है। साथ ही साथ यहाँ जो आपको ऐप वॉल्ट मिलने वाले हैं दोस्तों वो भी कुछ खास डिजाइन के साथ आपको यहाँ देखने को मिल रहा होगा। अब यहाँ आपके प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों कुछ डेडिकेटेड मोड दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों आप कुछ यूनिक वॉलपेपर को जो कि बारबी थीम के ऊपर बेस है दोस्तों यूज कर पाएंगे। अब ये फीचर फोन में क्या यूट्यूब, व्हाट्सएप जैसे ऐप को आप एक्सेस कर पाएंगे? फिलहाल दोस्तों इसके ऊपर एक बिग क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि यहाँ आपको सीरीज 30 प्लस का ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया है। रुकिए दोस्तों, यहाँ निराश होने की कोई बात नहीं है। सीरीज 30 प्लस ऑपरेटिंग सिस्टम में दोस्तों यूट्यूब को यूज किया जा सकता है वाया क्लाउड ऐप। तो दोस्तों ये फिलहाल देखने की बात है या इस फीचर की एक्सेसिबिलिटी दिया गया है कि नहीं दोस्तों। फिलहाल इंडिया में ये लॉन्च नहीं हुआ है या अनाउंस नहीं हुआ है, लेकिन एक्सपेक्ट किया जा रहा है दोस्तों बहुत ही जल्दी ऑल ओवर वर्ल्ड ये फीचर फोन आपको मिलने वाले हैं। अब कब मिलने वाले हैं दोस्तों ये जानने के लिए मेरे चैनल के साथ ही दोस्तों आपको जुड़े रहना होगा, क्योंकि इस तरह के इंफॉर्मेशन मेरे ही चैनल में सबसे पहले दिया जाता है।